दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। मैं सुनील कुमार यादव आप सभी का अभिवादन करता हूँ। और जब कभी बात की जाती है कि भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा का नाम क्या है तो हम बस एक ही जवाब देते हैं, भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा का नाम है रेड क्लिफ, जिसका निर्धारण एक अंग्रेज रेड क्लिफ ने किया था। लेकिन क्या दोस्तों आप जानते हैं कि भारत और पाकिस्तान के बीच की सीमा रेखा में छः बॉर्डर लाइन है रेड क्लिफ के अलावा? तो आइए आज हम जानते हैं वह कौन कौन सी लाइनें हैं जो भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा रेखा का निर्धारण करती हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं गुजरात से। गुजरात में कच्छ के रण के पास सर क्रीक सीमा रेखा है जो भारत और पाकिस्तान के बीच सीमा का निर्धारण करती है। हालांकि ये विवादित विवादित है। इसमें जो आप सफ़ेद डॉटेड लाइन देख रहे हैं और लाल डॉटेड लाइन देख रहे हैं, ये सफ़ेद डॉटेड लाइन जो है ये भारत इसको मानता है और इस लाल वाली को पाकिस्तान मानता है। हालांकि जो वास्तविक सीमा रेखा है उस पर यही है कि हम जो लाल जो सीमा रेखा है वो भारत की है और वो डिस्प्यूट है, उसको पाकिस्तान मानने से इनकार करता है। यह है सर क्रीक सीमा रेखा जिसकी लंबाई 96 किलोमीटर है। यह सीमा रेखा भारत के गुजरात और पाकिस्तान के सिंध प्रांत को अलग करती है। 24 डिग्री समानांतर रेखा, दोस्तों ये रेखा भी भारत और पाकिस्तान को अलग अलग करती है और ये रेखा पाकिस्तान के सिंध प्रांत और भारत के गुजरात प्रांत को के बीच की सीमा रेखा है। रेड क्लिफ रेखा, ये दोस्तों ये भारत और पाकिस्तान के बीच में सबसे लंबी सीमा रेखा बनाने वाली रेखा है जिसका निर्माण एक अंग्रेज रेड क्लिफ ने किया था। यह भारत के गुजरात प्रांत से लेके पंजाब तक चली जाती है। इस सीमा रेखा को भारत की सबसे लंबी सीमा रेखा के नाम से भी जानते हैं। भारत और पाकिस्तान के बाद जो चौथी रेखा है उसको हम अंतर्राष्ट्रीय रेखा के नाम से जानते हैं। दोस्तों इसमें जो ब्लैक डॉटेड देख रहे हैं कश्मीर का क्षेत्र, ये पूरा इंटरनेशनल सीमा रेखा है, ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है। दोस्तों पांचवी रेखा है लाइन ऑफ कंट्रोल। ये लाइन ऑफ कंट्रोल भारत और पाकिस्तान की कश्मीर भाग को अलग करता है। भारत का जो वास्तविक सीमा रेखा है कश्मीर की, जम्मू कश्मीर की, और वह पाक अधिकृत कश्मीर है जिस पे पाकिस्तान ने अवैध रूप से कब्जा कर रखा है। इसको हम लाइन ऑफ कंट्रोल के नाम से जानते हैं। ये हरी डाइट लाइन में देख रहे हैं, ये लाइन ऑफ कंट्रोल है। दोस्तों छठवीं लाइन जो है, सीमा रेखा जो है, वह है एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन लाइन। यह एक्चुअल ग्राउंड पोजीशन जो है लाइन जो है, जो ए के नाम से जानते हैं, ये दुनिया के सबसे ऊंचा रण क्षेत्र सियाचिन है। सियाचिन में यह स्थान इस, ये सीमा रेखा है। इसमें जैसे आप ये देख रहे हैं सियाचिन ग्लेशियर, इसमें जो पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर है उस साइड की जो रेखा है जो भारत और चाइना को मिलाती है, यही है ए जी पी एल। इसी लाइन को हम ए जी पी एल कहते हैं। इसमें इस मैप में आप और गौर से देखिए, ये जो नीली लाइन डॉटेड जा रही है इंदिरा कॉल तक जा रही है, यह है ए जी पी एल। दोस्तों आपको जानकारी कैसी लगी, अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।